ये देखें, एक युवा साथी हैं जो नरमे में आज डीएपी की बुआई कर रहे हैं और अभी मैं वर्तमान समय में Rajasthan के हनुमानगढ़ क्षेत्र के नोहर और बादरा के बीच गोगामेड़ी सरदारगढ़िया के पास हूँ। और यहाँ एक युवा साथी हैं जो नरमे में सिलर या अड़वा निकाल रहे हैं और उसके साथ साथ है डीपी की बुआई कर रहे हैं। यानी कि एक प्राकृतिक खेती की तरह ही आप ये मान सकते हो कि वही अपने Camel farming से खेतों में सेलर और अड़वा निकाल रहे हैं। इसका बेनिफिट ये है कि अगर इस पौधे को अगर हम चाहें तो बचा सकते हैं, हम चाहें तो उखाड़ सकते हैं। अभी इसको बचा लिया गया। अगर ट्रैक्टर होता तो ये पौधा कतई नहीं बचता, उखड़ जाता। इस पौधे को भी बचा लिया गया है तो काफ़ी बेनिफिट है। और युवा साथी की आप उम्र देखें, अभी एक बधाइयाँ भी देने को बनती है कि भाई का लगभग बीस एक दिन पहले ही विवाह हुआ है, यानी कि बिल्कुल यंग है। और हाथ की सफाई देखें आप, जैसे कि proper lining, line to line और बीज की बुआई। हालांकि मैंने भी बुआई करके देखा है, चला के देखा है, हमारे बाप दादा पहले इनको चलाते थे, लेकिन हम आज के टाइम में क्या है कि ट्रैक्टर की तरफ बढ़ गए हैं, हमने इसको छोड़ दिया। लेकिन कुछ युवा साथी आज भी ऐसे हैं जिनके यहाँ ट्रैक्टर भी हैं और Camel farming भी कर रहे हैं, बैलों से भी कर रहे हैं। तो अपने अपने क्षेत्र में देखो, आजकल क्या है कि पुनः बैल और ऊँट ये दोनों चीज़ें हैं वो चलनी शुरू हो चुकी हैं। महाराष्ट्र में हमने एक वीडियो वायरल होता काफ़ी देखा जो बैल से बिजली बनाते हैं। तो बैल भारत में हज़ारों लाखों घूम रहे हैं, जो बेसहारा गलियों में घूम रहे हैं, उन्हें भी हम मिस यूज़ के बजाय सही यूज़ में ले सकते हैं। तो इसी तरह से जैसे कि आप देख पा रहे हैं भैया Camel farming, और ये जो डीएपी की बुआई करनी है ये लगभग एक सौ पैंसठ फीट लंबा है ये, और एक सौ पैंसठ फीट में तीन मुट्ठी, यानी कि इस तरह से मुट्ठी में जितना आए उतना लेके इसमें डालना है और पौधे के अनुसार इसमें डालना है। मान लीजिए कहीं पौधे नहीं है, जैसे भी यहाँ पौधे नहीं है तो यहाँ आप छोड़ मुट्ठी को बंद कर सकते हैं ताकि आपका डीएपी है वो गिरे ना। इस चीज़ का भी युवा साथी हैं वो विशेष ध्यान रख रहे हैं, क्योंकि मैंने जब ऐसे चला के देखा तो मुझे भी ऐसा एहसास हुआ कि जब पौधे नहीं है तो डीएपी डालने का मतलब नहीं बनता। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इस युवा साथी ने इसे उखाड़ना चाहा और इसे उखाड़ भी दिया, यानी कि जैसा चाहें अपने वैसे कर सकते हैं। और ये देखिए आप, इसकी एक शानदार और बेहतरीन जड़ थी जिसे उखाड़ दिया गया है। और Rajasthan में आज भी कौन-कौन साथी हैं जो इस तरह से Camel farming कर रहे हैं, सारे साथी कमेंट में ज़रूर बताएं। ऊँट या बल्द, बैल जो भी अपने कहते हैं, उन तरीक़ों से कौन-कौन साथी खेती कर रहे हैं। और भाई आपका नाम क्या है? अजय कुमार। आ गया अजय कुमार स्वामी के खेत की भाई की वीडियो बन रही है, जो कि लोकेशन हमने वीडियो में बताई है।